सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है नई रेसिपी में। तो आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि बिना गैस और बिना मावा के आप घर पे आसानी तरीके से मिठाई कैसे बना सकते हैं। तो इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए।
तो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है Sarvan food recipe में। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा लें ताकि हलवाई वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बाउल चाहिए। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में हमने डाला है एक कप नारियल का बुरादा और आधा कप मिल्क पाउडर, और उसके बाद में हमने डालना है एक कप पीसा हुआ शुगर। तो यहाँ पे हमने एक कप पीसा हुआ शुगर डाला है और उसके बाद में हमने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। तो इसको अच्छी तरीके से हमने पहले मिक्स कर लेना है ताकि हमने जो डो रेडी करना हो तो हमें डो रेडी करने में आसानी होगी जब ये अच्छी तरीके से मिक्स होगा तो। तो इसलिए पहले हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में हमने थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसको, इसको आटे के जैसे हमने गूंदना है, बिल्कुल टाइट डो हम रेडी करेंगे। तो इसलिए दूध हमने थोड़ा-थोड़ा एक-एक चम्मच इसमें डालते रहना है और इसको आटे के जैसे गूंदते रहना है। उसके बाद में इसको डो रेडी हम कर लेंगे। बहुत ही टाइट होना चाहिए, नरम नहीं होना चाहिए। और एक बात, आपका दूध जो है वो ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। गर्म होगा तो आपका शुगर जो है वो मेल्ट हो जाएगा, तो इसलिए हमने दूध जो है वो ठंडा लेना है। तो यहाँ पे हमने दूध ठंडा लेकर इसका डो रेडी किया है। तो इसके बाद में ये देख सकते हैं बिल्कुल हमारा डो बिल्कुल टाइट है और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करके इसे हम एक सामान का रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसको हम इकट्ठा कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमारा डो जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। तो इसको हम रख देते हैं दस मिनट सेट होने के लिए, उसके बाद में आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने दस मिनट इसे रख दिया था सेट होने के लिए। तो ये बिल्कुल सेट हो चुका है और बहुत ही बढ़िया बन चुका है, क्योंकि टाइट डो हमें चाहिए होता है। तो हमारा डो जो है बिल्कुल टाइट है, नरम नहीं होना चाहिए डो। अगर नरम होगा तो आपका जो शेप है वो बन नहीं पाएगा। तो इसलिए डो हमने टाइट ही रखना है। और उसके बाद में हमने इस तरीके से छोटे-छोटे से तरबूज साइज़ के हमने पेड़े तोड़ लेने हैं। छोटे-छोटे से हमने पेड़े तोड़ लेने हैं तरबूज साइज़ के। उसके बाद में इसको हमने एक क्लीन बॉल बना लेना है। दोनों हाथों से एक क्लीन बॉल हम बना लेंगे। तो इस तरीके से हमने एक क्लीन बॉल बना लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं क्लीन बॉल हमने बन, बना लिया है। कहीं पे फटा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। तो इसी तरीके से हम दूसरा भी आपको बना के दिखा देते हैं। तो इसी तरीके से हमने दूसरा भी बॉल बना लिया है और इसी तरीके से हमने सभी बॉल रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सभी बॉल बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको हल्का सा थोड़ा सा दबा देंगे हाथ से और उसके बाद में चम्मच के बैक साइड से हम इसका डिज़ाइन बनाएंगे। तो इस तरीके से चम्मच के बैक साइड से हमने इसका डिज़ाइन बनाना है। आप चम्मच से बना सकते हैं या कोई आपके पास चाकू हो तो आप चाकू से चा, चाकू का बैक साइड यूज़ करके आप बना सकते हैं, उससे चाकू से भी बना सकते हैं। किसी भी चीज़ से आप बना सकते हैं जो आपके घर में अवेलेबल हो।
तो इस तरीके से हमने साइडों में कट देना है और ये डिज़ाइन बहुत ही अच्छा तैयार हो जाएगा आपका। और उसके बाद में बीच में हमने अंगूठे से, उंगली से प्रेस कर देना है, थोड़ा सा दबा देना है और उसके बाद में ये आपका डिज़ाइन जो है बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से देख सकते हैं हमारा डिज़ाइन जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसको हम रख देते हैं। तो यहाँ पे हमारा डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो क्या करेंगे, इसी तरीके से हमने सभी डिज़ाइन रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सभी डिज़ाइन रेडी कर लिया है और उसके बाद में आपको दिखा दें इस तरीके से हमारा डिज़ाइन जो है बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा बना हुआ है। ये देख सकते हैं ये हमारा डिज़ाइन जो है बहुत ही अच्छा बन चुका है। उसके बाद में क्या करेंगे, हम चाकू की मदद से इसमें इसके जो हमने कट लगाए थे इसके बीच में हम ग्रीन कलर ऐड करेंगे। ग्रीन कलर हमने घोल लेना है एकदम और उसके बाद में इसके जो हमने कट लगाए थे उसके बीच में हमने ग्रीन कलर से लाइनें देनी है, लाइन दे देंगे और उसके बाद में ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने सभी कलर लगा लेने हैं। तो यहाँ पे हमने सभी के बीच में कलर ऐड कर दिया है। उसके बाद में रेड कलर घोल के हम इसके बीच में जो हमने बीच में इसके दबाया था उसके बीच में हमने रेड कलर का लगा, रेड कलर लगा देना है हाथों से। और उसके बाद में ये देख सकते हैं हमने रेड कलर भी लगा दिया है। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। और गार्निश करने के लिए हमने रेड कलर ही यूज़ किया है, कोई ड्राई फ्रूट वगैरह कुछ नहीं यूज़ किया है। आप तो चाहे तो ड्राई फ्रूट भी यूज़ कर सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो लगा सकते हैं। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। और आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। Thank you so much.
तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी वाला बटन ज़रूर दबा लें ताकि हमारी जो आने वाली हलवाई वाली वीडियोस हैं वो आपको मिलती रहे। तो thank you so much guys, मिलते हैं।